दोस्तों, ये प्यारी सी स्टोरी एक मेहनती इंसान और राजा की है। तो वो मेहनती इंसान क्या होता है कि वो बेचारा दिन रात ईमानदारी से काम करता रहता है, पर उसको अपनी ईमानदारी के हिसाब से फल नहीं मिलता। वो अपना जैसे कैसे रोजी रोटी गुजारता रहता है और अब परिवार का खर्चा उठाता रहता है। धीरे धीरे दिन बीतते जाते हैं। वो एक दिन अपने घर आके बोलता है कि भगवान, मेरी ईमानदारी का क्या फ़ायदा? मैं अपने बच्चों को, अपनी बीबी को दो वक्त की अच्छे से रोटी भी नहीं ला के दे पा रहा हूँ। इस ईमानदारी से मुझे क्या फ़ायदा मिलेगा? क्योंकि मैं तो इतने ईमानदार से काम करता हूँ और मेरे पास शाम होते होते कोई भी पैसे नहीं रहते। बहुत बहुत मुश्किल से मैं अपने बीबी बच्चों का पेट भर पाता हूँ। दिन बीतते जाते हैं, दिन बीतते जाते हैं, ऐसे ही आ, साल गुज़र जाते हैं। एक दिन क्या होता है कि वो एक दिन जा रहा होता है रास्ते में, तो बाज़ार जब वो पहुँचता है तो उसको एक दुकान पर वो पेंटर का काम करता है। तो बाज़ार में उसको दुकान पर, पेंटर की दुकान में एक आदमी मिलता है और वो बोलता है कि भाई, तुम्हारे लायक एक काम है, क्या तुम करोगे? बोलता है कि हाँ ठीक है, मैं कर लूँगा। बोलता है राजा के महल का काम है, संभल के करना पड़ेगा। बोलता है ठीक है, मैं बहुत ईमानदारी से राजा का काम करूँगा। ऐसे करते करते वो राजा के यहाँ पहुँचता है। राजा बोलता है कि तुमको मेरी जो नाव है उसको अच्छे से पेंट करना है और उसका रंग रोगन बहुत अच्छे से होना चाहिए, किसी भी प्रकार का कोई भी चीज़ ख़राब नहीं होनी चाहिए। क्या तुम ये काम कर पाओगे? वो बोलता है सरकार, मैं बिल्कुल ईमानदारी से ये काम कर पाऊँगा। अगर आपको मेरी ईमानदारी पे ज़रा सा भी विश्वास नहीं है तो आप मुझे एक भी पैसे मत दीजिएगा। राजा बहुत खुश हो जाता है। वो अगले दिन उसको महल में आने के आदेश देता है। तो इस प्रकार वो अगले दिन सुबह सुबह ही महल में पहुँच जाता है। फिर क्या होता है कि वो बहुत ही ईमानदारी से उस नाव को पेंट करना चालू कर देता है। पर जो नाव को देखभाल करता है सैनिक, वो सैनिक उन दिनों छुट्टी पे होता है। तो जब वो नाव पेंट करने के लिए जाता है तो वो धीरे धीरे पहले वो नाव को ऊपर के हिस्से में, फिर किनारे के हिस्से में, फिर वो धीरे धीरे उसको पेंट करता है। तभी उसको नाव के अंदर एक बहुत बड़ा छेद दिखाई देता है, छोटे छोटे से छेद, दो छेद दिखाई देते हैं। तो वो सोचता है कि अरे, ये नाव में छेद कैसे हो गए, मैं इन छेद को अपने रंग से भर देता हूँ। तो वो अपनी ईमानदारी से उस नाव में एक दो जो भी छेद थे उनको भर देता है और फिर वो नाव को बहुत अच्छी तरीके से रंग रोगन करके महल में जाता है और राजा को बोलता है कि सरकार, आप चलकर देख लीजिए, हमने बहुत ही ईमानदारी से आपकी नाव को रंग रोगन किया है। राजा बोलता है कि हाँ ठीक है, तुम कल सुबह आना और अपने पैसे ले जाना मजदूरी के। वो दो दिन, तीन दिन बीत जाते हैं। इसी बीच वो पेंटर जो होता है वो महल नहीं जाता है और जो राजा का सैनिक होता है वो छुट्टी से वापस आ जाता है। फिर क्या होता है कि राजा एक दिन नाव में बैठकर जाने लगते हैं और नाव धीरे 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 कर कर वो नौका विहार के लिए पूरे परिवार के साथ निकलते हैं। और जब वो नौका विहार कर रहे होते हैं तो राजा के सैनिक को पता चलता है और वो बहुत परेशान हो जाता है कि अरे, राजा ने बिना मेरी आज्ञा के कैसे ये नाव में चले गए? क्योंकि उस नाव में तो दो छोटे छोटे छेद थे और राजा की जान संकट में होगी, मुझे तो इसको ज़रूर देखना चाहिए। वो बहुत ही दौड़ते दौड़ते जाता है और नाव के पास पहुँच जाता है और देखता है कि रा, राजा का पूरा परिवार बहुत अच्छे से नाव में नौका विहार कर रहा होता है और फिर वो सैनिक वापस आकर कुछ भी नहीं बोलता है और वो चुपचाप महल में आकर बैठ जाता है। फिर थोड़ी देर बाद जब राजा का पूरा परिवार नौका विहार से वापस आता है तो वो राजा बोलता है कि अरे दो तीन दिन से वो पेंटर नहीं आया अपना मेहनत का पैसा लेने, उसको कल बुलाना। तो वो सेनापति बोलता है कि जी सरकार, मैं उसको कल महल में बुलाऊँगा। जैसे ही वो आता है, फिर जो नाव की देखभाल कर रहा वो सैनिक होता है, उसने उसको पूरे ईमानदारी से वो पूरी कहानी राजा को बताता है कि सरकार, आपकी नाव में दो छेद थे और इसने इतनी ईमानदारी से उन छेद को पेंट से ढक दिया और नहीं तो आज आपकी जान बहुत संकट में होती और आपका पूरा परिवार की जान संकट में थी। मैं बहुत ही परेशान हो गया था जब आप नौका विहार कर रहे थे। यह देखकर राजा को बहुत ज़्यादा आश्चर्य होता है और वो उस सैनिक को बुलाते हैं और उसको पूरी बात वो पेंटर के सामने सैनिक बताता है। राजा उस पेंटर से इतना खुश होते हैं कि आज तुमने ईमानदारी से अपना काम किया और नाव में जो छेद थे तुमने उनको भर दिया। अगर आज तुम नाव में छेद नहीं भरते और सैनिक छुट्टी पे था और हम लोग नौका विहार कर रहे होते तो आज हमारा पूरा परिवार की जान संकट में हो जाती। इसीलिए बोलते हैं कि आपकी ईमानदारी कहीं ना कहीं आपको जीवन में ज़रूर काम आती है। आज उस पेंटर के दिन बदल गए और उसका पूरा जीवन सुखी हो गया। दोस्तों, आपको ये स्टोरी अच्छी लगी हो तो आप इसको ज़रूर सुनें और इन्जॉय करें। Thank you so much.